हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं बैचलर ऑफ आर्ट्स के कोर्स के बारे में बात करने वाले हैं, सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज़। तो अगर आप इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं Ambedkar University दिल्ली में, तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन कौन से आपको टेस्ट देने हैं, क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स कितने मैटर करते हैं या नहीं करते हैं, ये सब हम इसमें एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। एक चीज़ तो क्लियर हो गई है कि अब एडमिशन लगभग सब सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में सारे कैसे होने, सी यू एट के थ्रू ही होने, अदरवाइज जो है उनके खुद के एंट्रेंस टेस्ट है कुछ के, लेकिन नेक्स्ट ईयर से तो सारे होंगे। लेकिन Ambedkar University दिल्ली में आपको सी यू एट देना ही पड़ेगा। अब सी यू एट में क्या सब्जेक्ट्स आपको कंसिडर किए जा रहे हैं, सेक्शन वन ए से आपको एक लैंग्वेज चूज़ करनी है, लिखा है एनी वन लैंग्वेज, ठीक है। और सेक्शन टू से best of any three domain specific subjects. तो यानी मान लीजिए आपने एक तो लैंग्वेज टेस्ट देना है, ये तो कंपलसरी है, और और तीन डोमेन आपको कम से कम तीन तो देने ही हैं और तीन ही कंसिडर किए जाएंगे, ठीक है। अब मान लीजिए आपने पांच डोमेन दिए हैं, तो आपके जो भी बेस्ट ऑफ थ्री होंगे उसको कंसिडर किया जाएगा और उसी बेसिस पर मेरिट बनाई जाएगी। तो जितना ज़्यादा हो सके टेस्ट में डोमेन दीजिए, जनरल टेस्ट ज़रूर दीजिए, ताकि आपका जो एरिया है एडमिशन्स का वो बढ़ जाए, ठीक है। और जितनी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हो सके सिलेक्ट कीजिए। और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, candidate must appear in C U E T, ये तो आप लोगों को पता चल ही गया कि आपको सी यू एट ही देना है। और क्लास ट्वेल्थ में आपके कम से कम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और अगर आप किसी रिजर्वेशन कैटेगरी में जैसे S C, S T, P W B D और Delhi O B C non creamy layer, तो आपको फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन है। क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स में आपके फोर्टी फाइव परसेंट भी होंगे तब भी आप एलिजिबल हैं। और मेरिट जो बनेगी वो सी यू एट का स्कोर जो है कंबाइंड करके बनाया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो आपको अच्छे से जो है टेस्ट का कॉम्बिनेशन बनाना है, ज़्यादा से ज़्यादा डोमेन देने ताकि आप लोगों को कोई आसानी ना हो एडमिशन्स के लिए, ठीक है। बाकी कुछ भी इन्फॉर्मेशन होगी, कुछ भी अपडेट होगा, आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। Thank you.